Ujjain traffic DSP H N Batham के नेतृत्व में विश्व यातायात दिवस का शुभारंभ किया गया। उज्जैन पुलिस कप्तान सत्येंद्र कुमार शुक्ला द्वारा अवंतिका हॉस्पिटल द्वारा दी गई एंबुलेंस को रिबन फीता काटकर रवाना की गई। साथ ही ऑटो को भी प्रचार प्रसार के लिए रवाना किया गया। उज्जैन पुलिस कप्तान सत्येंद्र कुमार शुक्ला, आईपीएस अफसर doctor Ravindra Verma, city additional SP Amarendra Singh और ग्रामीण एडिशनल एसपी आकाश भूरिया के निर्देश का पालन करते हुए ट्रैफिक डीएसपी एचएन बाथम के नेतृत्व में विश्व दिवस मनाया गया। इस अवसर पर शहर के सभी ऑटो चालक को बुलाकर समझाया गया। गुड सेमी रिटर्न जो विकट परिस्थिति में यदि कोई यात्री बीमार हो गया या किसी परिस्थिति में परेशान हो रहा है तो उसे हॉस्पिटल या उसके उचित स्थान पर पहुंचाने में मदद करेगा। उसको यातायात विभाग से पाँच हज़ार का नकद इनाम देकर उसका सम्मान किया जाएगा। आज यातायात विभाग की तरफ से शहर में सभी ऑटो चालकों की समीक्षा बैठक उज्जैन के पुलिस कप्तान सत्येंद्र कुमार शुक्ला, आईपीएस अफसर doctor Ravindra Verma, city additional SP Amarendra Singh और ग्रामीण एडिशनल एसपी आकाश भूरिया द्वारा लेकर समझाया गया। शहर में आज विश्व यातायात दिवस के अवसर पर सभी ऑटो चालक अपने ऑटो पर बैनर लगाकर जिसमें लिखा था, मैं सभी ट्रैफिक नियमों का पालन करूंगा, उज्जैन को सशक्त बनाऊंगा, ऐसा लिखवा कर पूरे शहर में मुख्य मार्गों से होते हुए प्रचार प्रसार किया है। उज्जैन पुलिस कप्तान सत्येंद्र कुमार शुक्ला द्वारा चिन्हित किए गए चालकों को हेलमेट देकर उनका सम्मान करते हुए बताया, सभी आज से संकल्प लें, यातायात नियमों का पूर्णतः पालन करेंगे। आईपीएस अफसर डॉक्टर अरविंद वर्मा द्वारा बताया गया कि भारत में लगभग एक साल में रोड एक्सीडेंट में लगभग एक लाख पचास हजार लोगों की मौत होती है। सभी एम्बुलेंस चालक और ऑटो चालक से अपील करते हुए बताया कि समय पर रोड एक्सीडेंट में घायल व्यक्ति को हॉस्पिटल पहुंचाया जाता है तो उसकी जान बच सकती है। ऐसे कई आईपीएस अफसर डॉक्टर रविंद्र वर्मा द्वारा समीक्षा बैठक में बताया। समीक्षा बैठक में मुख्य रूप से traffic DSP HN Batham, CSP Hemlata, DSP headquarter Arvind Tiwari Agarwal, Vandana Chauhan, DSP Arvind Singh Tomar, DSP Surendra Pal Singh Rathore, RI Jaiprakash Arya, traffic निरीक्षक पवन कुमार, निरीक्षक संगीता डामोर, चिमनगंज थाना प्रभारी जितेंद्र भास्कर, महाकाल थाना प्रभारी मुनेंद्र गौतम, महिला थाना प्रभारी रेखा वर्मा, कोतवाली थाना प्रभारी अमित सोलंकी, खारा कुआं थाना प्रभारी कृष्णकांत तिवारी, नीलगंगा थाना प्रभारी तरुण कुरिल, पवासा थाना प्रभारी गजेंद्र पचोरिया, कंट्रोल रूम प्रभारी संजय सिंह राजपूत, सब इंस्पेक्टर लखन सिंह गौड़, सूबेदार Nivesh Malviya, Manish Shukla, Saurabh Shukla, Swati Kamle, sub inspector Ratan Singh Garwal, Khemraj Pahadia, RS Javaria सहित जिले के सभी थाना प्रभारी और एएसआई भी समीक्षा बैठक में मौजूद थे। Back to Ujjain police.